हालो दोस्तो मैं कुछा रडेंग ओड़े और आपका सभी का सभवत करता हूं में यूट्यूब चैनल में जिसका नाम है तो दोस्तो मैं आज का वीडियो वीडियो आपका सब्सक्राइब करें या फिर कैसे उसका इस्तमाल करें कि दोस्तो मैं आप हमारा आख का वीडियो अच के शुरुवात करते हैं जो आईयो दोस्तो स्टार्ट करते हैं जोफेंस क्या है एक्च्छी भी में थे आए आपका क्या है तो यह फ्राफिकल अलिए बर इंटरफिस दैट रियप्राफिकल यहां पर आप दिख सकते हैं जोवेंस से इसमें दो औरन चेव ऑर और फेंसस पुल तो आप लोगों को मालम होगा जैसे मैंने पैंसरी बॉलां आपके दिमाग में अट आपके जोनों के हुआ विणा विए मिनार गूगल में यहां पर दे सकते यह जो है यह इक यौकुरी का है एक एरिया हे यह सारी देश्थों झीरिया हे मुट्द जोकान्य सप्सक्राइब अब एक यह घुजे आ अंग mamu reference यह एक यह लिया है A journal term अगर टेकनिकल रबाज करें तो इस दो इन इंटरफेस डेट रेप्रेजेंट जोग्राफिकल एरिया तो नॉर्मल वाशा मी कहें जोग्राफिकल एरिया और भाग उसको जो फेंस से इसको अमुल कैसे कर सकते हैं यह जो टांजिशन का है अमनों धेगा जूसंस इसके जूसंस में अब एरिया है तो एरिया में कुछ तो ट्रांजीशन होंगे मतलब कुछ एक्टिविट्य होंगे कुछ जो क्या बहुत complex logos खोनि hell ¡ होते हैं वो देखते हैं सबसे पहला मुमेंट है जो फेंस टांजिशन डाउन्वेल सेकेंड वन ही जो फेंस टांजिशन एंटर थर्ड वन जो है जो फेंस टांजिशन एक्जिट जो है थ्री है टांजिशन से तो सबसे पहले देखेंगे डाउन्वेल जो जो का ट्रांजिशन डाउन्वेल क्या है इंडिकेट्स दैट तो यूजर एंटर दे एरिया एंड स्पेंड समामांट अब टाइम मतलब क्या करता है कि यूजर है जो आपकी जो फेंस में एंटर हुआ है और उसने इतना अमांट of time, specific amount of time spend के है उस activity को क्या करता है जो फेंस टांजिशन डाउन्वेल क्या करता है रिपैसंट करता है जो निक्स है एंटरी मैं जब यूजर है जब बीज़य में अपकर जो फेंस में तब यूजर है आपका जो जोगरमिकल एईरिया है छोड़के जाएगा तब क्या होगा इस geofence transition exit indicate 5 हाँ यहाप देखेगा, indicate when the user exit the region. मतलब geofence जो user भायो होगा, वो कहा खता है, indicate करता है, next दोस्तों, दोस्तों देखेए कि how to create a geofence, how it is created geofence, so, हैहाँ को definition क्या दिया होगा है कि it is created by using तो दोस्तों देखिए यहां पर मैंने कोड दिया है जो फेंस जो फेंस इक्वल टू नू जो फेंस बिल्डर यह जो है उसका इंस्टन्स है जो फेंस इसका टॉट बिल्डर का सब्सक्राइब बनाएं बात में हमने क्या किये सब्सक्राइब नो फिर सब्सक्राइब धरहने सिल प्रिक और रिक खजर्च दोस्तों समय सब्सक्राइब ना परदा हैShavan plaça क्या तो कि सेब्सक्राइब अँए उसके लिए च्यक्तर सके क्या ना रिक डिया छिकौन, set request ID ये methodِ step adequate जल्व लोग क्याहिए 0–00Q का ID अभी क्या बहताए जैसे के अब wanderm dus Office के लिए बना रहे हैं या फिर School के लिए बना रहे है तो स्पूल का नाम Office का नाम देश सकते क्यों यूरिघ हो जाए तके अप जब इने में w Mouse फायर होंगे circular region मतलब कि कितना region कोई से region पर और कितना जो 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 आपको बनाना है तो उसके लिए हमें क्या करना पड़ता है तीन परामेटर देने latitude, longitude और radius जो जो latitude और रेडियस मतलब एक specific latitude और longitude पर इतना radius का जो है circle set करना है तो उसके लिए हम लोग कहते है set circular region रेडियस हम लोग कितना भी दे सकते हैं जैसे की 100 meters आप क्यों पूटिपेंटर रहता है लेकिन दोस्तों याद देखेगा कि आपको जो बैटरी पावर कंजम्चन है उसका ध्यान में रख के हीज आपको जो है circular region करना पड़ेगा आपके application के requirement की दौरा बात में जो है set expiry duration मतलब जो हमने जो फेंस बना बना है उसका एक expiry set करना पड़ता है मतलब कि कितने देन के लिए एक तीन टू डेस त्री डेस कितने दीन के लिए वेसा या फिर आप पर्मनन चाहिए तो पर्मनन भी रख सकते हैं उसके लिए हमें क्या करना पड़ेगा डॉट सेट एकस्पायरी डूरेशन सेट करना पड़ता है और उसे में पैरामेटर कहा देना पड़ता है कितने में आपको देना है वह बाद में कहा है से टांजीशन ऍकटे मतलब कि कोंता रांजेशन आप आप ज require करना जाते है या फिर नोट करना जाते व हो टांजिशन आप यहां पर दे सकते हैं चैmoans थे तीन आपको प्रदोरी इं तान्जेशन बताहें थे गत जब भी यूजर मेरी जोफेंस में आएगा तो यह दो टांजेशन चेक की जाएंगे कि एदर वो एंट्री किया है या फिर वो एक्सिट कर रहे है लास्ट क्या है डॉट बिल्ड इस मैंतल का इस्तेमाल करके हम लोग जोफेंस बिल्ड करेंगे करते हैं तो दूस्तों देखा कि कैसे हम लोग जोफेंस बनाएंगे तो यह तो था अपनी जोफेंस बनाया हैं अब हमें जो क्या करना है जो हमने जो इस इसके अंदर जो इतना सब्सक्राइब डाटा डला है टिक वेस्ट आईड लागिट डूरेशन और टॉरेशन और जोफेस्सक्राइब दिया है वो लोगोने जोफेस्सक्राइब घुक्रीजक्राइब जोफेस्सक्राइब रिसेफ्सक्राइब यह ने कि यू गेड एंड इंस्टेंस भा यूजिंग बीलडर इस्तमाल करके आप चरफ एक बंदय को तरह बना सकते हैं और पासिंगे जो पासिंगे जोते जुपेंसिस और सब्सकित्जित करने जुपेंस करते हैं आप देख सकते हैं कि एक्सांपल में ने आप और कोड भी दिया हो है जोफेंस रिक्वेस्ट क्लास है उसका इंस्टेंस मैंने बनाए न्यू ओप्रेटर करके एक इस्टेंस क्रेट करने के लिए हम जुश करते हैं बैटि आप सब्सक्रा प्रेकराई लेए हमने पहीं होई रिक्वेस्ट का सबस्टेख कर सकते हैं। क्लास का जो फैस्ट का वो इंस्सेंस हम यहाँ पर देना है था कि जो भी ढ़ रहने उस वक्त दिया तो रहरा यहाँ यह तो सिंगल्ल जो फैंस था अगर आप लिस्ट ऑप जो क्या हां मिल्स्ट पर मतलब add होगा लिस्ट बाद में लास्ट में हम गया करना होगा ?build method का इस्तमाल करके semi-column देजएगा हमारे जूअच का जो रेक्वेस्ट है जो रेक्वेस्ट हो एक्रेट हो जाएगा वी इसी तरह हमने geographical request बनाया है अभी का नाई geographical transition service अभी हमने देखा क्या वेस्टों की geographical какие- PROFB जब भी ट्रिगर होगा तो उसको हैंडल कैसे करें तो आई देखों देखें देखें आप देखें फाइनली वी केंड क्रेट जोफिस इस इस क्लास यहां पर देखें हम एक लास बना रहें मतलब किसे फिरेट क्लास का कि हमारा मेन वाइट रेड़ है उसके उपर ज्यादा अ क्लास बना रहें जो कि intent service से extended होगा इसकी responsibility क्या है एंड इसकी response इसकी event trigger होंगे वो सब handle कर लेके कुन रिस्पांसिबल है intent service इवेंट जैसे की entry exit यह इवेंट होंगे हो intent service में हम लोग handle करेंगे सो आइए देखते हो class कैसे हम करेंगे करेंगे यह आपर देखें दोस्तों आपको क्या करना होगा खयान सीप्ली क्लास मनाएगा उसको एक्सेंड कि आ कुछेगा कुछ सांस। بıllुसेंस के साथ है इसके साथ .tv एक पारिन सिस्केंट मला है एक इंस दूरी हम। हुआ है । निखस्तो grade वहम्हारे इंसरी किया करते हैं, जोलुकल है। जैसे कि disent रहम हैं कि स्क्राइन इंटर हैं कि समय क्योंजोर रहले तूपर किसे, पर उसमें रहले ते खिए करने के इक सब्सक्राइब माहिए जब हलक ट्राइब यक्राइबल्स आप अपानि मै讯 क्ला ठाइब यह वे यह निए इस्टेंस से उसका इस्तमाल करके dot उसमें एक मैंतर है जिसका नामें getGeoFaceTransition एक मैंतर क्या करेंगे है हमें जो कुन सा भी जो भी GeoFace Transition fire हो जैसे कि GeoFace Transition Enter GeoFace Transition Exit जो भी हो वह हो इस Integer Value में आ जाएगा बात नहीं हम लोग क्या करेंगे कि चेक करेंगे कि कुम सा GeoFace Transition हो था है मतलब entry हो एक जिट हो उसके लिए क्या करेंगे इफ कंडिशन डालेंगे उसमें जालेंगे इफ GeoFace Transition यह जो वेरेबल था वह इस इक्वल तो GeoFace.GeoFace Transition Entry एंटर मतलब एंटर है तो या फिर एक्जिट हो मतलब एंटर या फिर एक्जिट है मुझे क्या करना है एंटर या फिर एक्जिट ढ़नों में से कौन सा भी हो तो मुझे देना है तो मैं आपके चेक करेंगे बात में स्कूल के लिए उसके लिस्ट लित विस्ट बनाएंगे टाइप ऑप जो फंस जो różब इस जो ओनरे पर के इसलों पज़िए गरिए है गोरे का संव उसके ले लिए ए उसके पार में कैनने पर 6Чाट रेसं ऑन नहीं इंस्टन्स का इंस्तिमाल करके . क्या कर रहा है कुछ सी मेतद उस कर रहा हुए get triggering geofances method इस method को call कर रहा हुआ है कुछ सा इंस्ट लेके geofances event इससे क्या होगा जितने भी geofances trigger होए वह सब call होगे और वो can store होगे list में geofances triggering geofances का list है वहाँ पर वो take over होगे बात में हम लोग हम जो चाहिए वो कर सकते हैं इस लिस्ट से हम लोग अभी हमें detail लेना है अभी भी geofances का transition में entry after exit होगा एक notification जाएगा क्या जाएगा कि entry होआ है exit होगा है तो दोस्तों यह आपने देखा कि कैसे हम लोग geofances को handle कर सकते हैं आप next question क्या है कि कैसे हम लोग geofances को trigger कैसे कर सकते हैं मतलब हमने तो देखा कि कैसे बना सकते हैं using geofances बाद में request कैसे कर सकते हैं using geofances request का instance लेके dot builder का इस्तमाल करके बाद में हमने देखा कि कैसे उसको handle कर सकते हैं separate class करके intent service class create करके उसमें हम लोग कौन सा fire हुआ है कौन सा transition हुआ है उसके उपला हम हमारा logic लगा सकते हैं अभी next कहेगी जो intent services को trigger कैसे करें start monitoring कैसे monitor कर सकते हैं हम लोग क्या करते हैं देखें we use a pending intent object to call intent service that will handle the geoface event जितने भी geofaces के event है उसके लिए हम लोग क्या कर रहें एक pending intent का इस्तमाल कर रहे हैं दोस्तों pending intent कर से बनाएंगे हम लोग एक pending intent बनाएंगे यहां पर मैंने request code है आप request code जो चाहिए वो लेख सकते हैं आपके इस नमाल से लिखिन integer value है यह रहना चाहिए बात में मैंने क्या क्या है यहां पर एक function बनाएं function का नाम क्या है private pending intent create geoface pending intent function है आप जो चाहिए आप वो intent बना सकते हैं तो return करो मतलब अगर पहले से कोई pending intent created है तो वह रिटर्न करेगा नहीं तो क्या करना है intent intent equal to new intent this यह का context है मतलब कहाँ पर main activity class में यह फिर आपका जो class का नाम दे आपने this current class बाद में geoface transition service.class यह class का है आपको जो मैंने previously देखाए था how to handle class का नाम है आपने जो भी दिया होगा वह यहां पर नाम दी जगा बाद में गया करना है return pending intent dot get service क्या है वो हमारा जो class service class है तो get service this geoface request code बाद में हमारा जो intent intent बाद में pending intent dot flag update current मतलब जब भी return हैगा हम सेम intent चाहिए होगा तो दोस्तों आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा होगा तो उसे like, subscribe और share जरू कीज़ेगा और दोस्तों मेरा अखला जो वीडियो हो वो इसके उपर ही बनाने वाला हूँ मैं उसको उसमें आपको दिखाऊंगा कैसे जो फिंस से हम एक एप बना सकते हैं मतलब मैं आपको एक एप बना के डेमो तिकाऊंगा अगले वीडियो में थैंक्यू